नमस्कार दोस्तन स्वगत थे आपका हमारे शेनल लिचार जागेंद्र मिस्टा में दोस्तों आज हम बात करेंगे आज के कन्यराज की दरिनिक रास्विल की लेकन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में 28 अक्टूबर 2021 गुरु बार का दिन है और कारतिक मास कृष्ण पक्षी सब्तमीति थी है नच्चत्र की बात करें तो आज पुनर वशुष शुबाए शाड़े 6 बजे तक रहेगा उसके बाद पुष नच्चत्र सुरू हो जाएगा आज के जो अफजीत महुरत दुपार 11 ब 49 मिर्सले के सुबह 9 बज कर 42 मिर्ट तक रहेगा इस अस्व समय कोई भी सुब और नए कार के शुरूआत ना करेने तो बिगन वाधाया शक्ती है अब बात करते हैं आज के कन्यराश की दनिक रास्फल की और यह प्रेक्शन चंद राशी पर अधारी थै कन्यराश के जातको आज पांच सुब समाचार मिलेंगे आज आज आपको अपने केरियर में जिम्मेदारियां बढ़ती नजर आएगी केरियर में बदलाव होने की योग बन रहे हैं पर कोई अच्छी खबर मिलेगी केरियर में जी हाँ कन्यराश के आज आज आपको कोई सुब समाचारों की प प्रवात होगी आज अपने लक्ष की प्राप्ति करते हुए नजराएंगे आगे बढ़ेंगे लक्ष को प्राप्त करके और सफलता भी मिलेगी आज की दिन कन्याराज के जातकों आज आप धर्म कर्म से संबंधित कारियों पर भी आगे बढ़ेंगे और लोगों को बीच बन हो रहा है और कन्याराज के आपको आज केरियों बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा बड़े अधिकारी आज आपके कामों की सराहना कर सकते हैं आपके काम की पर संसर करेंगे आपका यानि इस्ताथ देते नजराएंगे तो कन्याराज के आज आपको आज आपको अगर पहले से निवेस किये हुए हैं, चाहिए वो शेर मार्कटिंग के छेतर में हो, या फिर जमीन प्रॉपलिटी के छेतर में हो, या फिर अपने बिजनेस ब्यापार से किसी बेहतर कंपणियों में आपने निवेस किया है, तो उसका आपको धनलाब जरूर मिलेगा. आज आपको लोटरिश अटा के रुप में दूसरी सुभसमाचारों की प्राब्ती होगी साथ ही, बेंकिंगं के छेतर से तीसरा शुभसमाचार प्राब्त होगा कि बेंक के छेतर से कन्ने राजकियात को, आज आपको लोन वगारे मन्जूर होगा आप घरेलू जो इस्तियां काफी बहतर हो रही है और आज बड़े अधिकारियों का सपोर्ट मिलेगा कोई महत्वपूर्ण डिल फाइनल होगी बिजनेस ब्यापार में तो कन्ये रासकेत कोई इस डिल के फाइनल होने से इस्तियां काफी बहतर नजर आएगी आज की दिन आज आप जो भी काम करेंगे सकरात्म करोप से आज आगे बढ़ेंगे मन में जो दोविधाय थी कन्ये रास करें तो जो मन में उलजने थी वो आज की दिन दूर होती नजर आएगी और आज आप सकरात्मक मोड के साथ काम करेंगे, फोकस करेंगे, कुछ महतपूर्ण चीजों के खरीदारी कर सकते हैं, आज आप गाड़ी बाहन के खरीदारी कर सकते हैं, क्योंकि गाड़ी बाहन का सुक प्राप्त होतार नज़राएगा, साथी साथ आज कदिन काफी बहतर हो साथी किसी के सहीयोग से आज आज आपको धनलाब की प्राप्ति होगी पार्टनर्शिप में अगर बिजनेस बियापार करते हैं या फिर पार्टनर्शिप की तलास कर रहे थे तो एक नए पार्टनर मिलते नजराएंगे और अगर पहले से या जुड़ कर काम कर रहे हैं कन्य आज आपके लिए बहुत ही महतपूर्ण अपसर रहेंगे कई महतपूर्ण काम बनेंगे जो काफी दिनों से नहीं बन पा रहे थे ये चीज़े आपके लिए काफी बहतर हो रही है तो कन्यरास के जातकों आज निश्ती तोर पे कहा जाए तो आज पारिवारिक जीवन भी जोल बना रहेगा तरिवार में कोई सुबकार यानि के भारिकार हो सकते हैं कथा वारता हो छकती है साथसा यहां पर चोथी जो सुबसमार बिलेगी वह अवयाही जातकों के रिष्ट की बारे में मिलेगे कोई रिष्टे तै होते नजराएंगे नए रिष्टे आ सकते हैं जिससे कि आज आज आपके लिए मन में काफी उत्सुकता और प्रस्वनता भरी रहेगी काफी जदा खुस मिजाज मोड़ में आएंगे यानि कि जो अभी आही जा तक है अभी तक विवाह म कि आपको संतान का रूपे मिलेगी तो कंयराज के जतकों, आज संतान प्राप्थिक योग बन रहे हैं, संतान के तरब से आपको AGAमन काफी हर 100 अलासित नजराएगा, जीवन साती का भरपूर सहयोग मिलेगा, समर्थन मिलेगा above कर्षयत में मदद कर सकते हैं, जीवन साती आ आज आपके लव लाई भी बहुत अच्छी रहेगी, लव पार्टनर को कुछ गिप्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफी जदा अच्छे से समय वीतेगा, और धेर सारी मिठी-मिठी बाते होंगे, कुछ गिप्ट और उपहार देने के सो सकते हैं, उनके साथ जुड़ा और लगा दोनों बना रहेगा कन्य राज के जातकों आज आपका स्वास्त भी बहतर होगा आपके लाब भाव पे चंद्रमा गोशर कर रहे हैं एक अदस भाव पे जो कि आपके बड़े भाई बहनों का है साथी इंकम का है, आई का है, मानसमान का है और ब्रिद्धी का है, तो यानि इन सभी चीजों में आज आपको लाब मिलेगा आपका मानसमान बढ़े का कन्य राज के जातकों और बड़े भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा साथी मानसमान की प्राप्ती होगी हर छेत्र में ब्रिद्धी होगी महतपूर कोई सवधा करेंगे चाहे जमीन प्रॉपरिटी का सवधा करते हैं या फिर आप खरीज सकते हैं बेज सकते हैं रियल इस्टेट कंट्रक्शन से जुड़े हुए हैं ठेकदारी से जुड़े हुए हैं आगर आप कपड़े से संबन्दित कोई ब्यापार करते हैं तो कन्यराश के जातकों आज आपको बहुत सुबवसमाचारों की प्राप्ती होगी खासकर आज स्वास्ति भी उत्तम रहेगा और यहां पर देखा जाए तो स्टुडेंट के लिए भी अच्छा रहेगा कुल मिला के कहा जाए, तो इस्तिया काफी बेटर हो रही है, हर पकर से लाभ मिलेंगे, जो भी परिशानिया चलिए आरी थी, यह फिर कोई दिक्ते चलिए आरी थी, वो सहब आप दीरे धीरे आपकी दूर होती नजट आएगी, यालिकि इस्तिया काफी बेटर है, किसी प्रक तराओं की योग बन रहे हैं, यात्रा हो सकती है, यात्रा हला कि आपके इस काफी सुब परद रहेगी, लेकिन एक बात के ध्यान रखें, कनिराज के जातकों कि यहाँ पर लेन देन, किसी ना करें, किसी को उधार कर जाना दे, हला कि आपका इंकम और जो रुका वो फसाव ध दूर दराज की जो रिष्टेदार थे उनका आना जाना हो सकता है या फिर किसी रिष्टेदार के साथ मतभेथ थे किसी प्रगार की अनबन थी तो कन्यराज के एजातकों आज की दिन वह दूर मतभेथ होंगे और आपस में मेल मिलाप होगा पुराने मित्रों का सहयोग प्रा कर आगे बढ़ने के अवश्कता होगी हर कार को बड़ी बारी किसे करें तो आपको काफी लाब भी मिलेगा तो कन्यराज के जातकों आज की दिन यहनी काफी उत्तम रहेगा और पांच सबसमाचारों की प्राप्ति हो रही है जिसके कारण आज के दिन आपके लिए और भी बेहतर बन रहा है तो कन्यराज के जातकों आज आपका शुब रंग रहेगा यहाँ पर गुलाबी कलर और भाग साथ निवारा आपका तक्रीवन 85% दोस्तों ज्याते ते बेटगोले जरूर करें ने तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करें जैशनिरेव